Welcome everyone, welcome to Investor Kazi YouTube channel. आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके उन लोगों के लिए जो इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हैं और उन लोगों के लिए भी है जो न्यू इस वीडियो में आए हैं, जिनको जानना है कि मार्केट में गिरावट क्यों है और आने वाले दिनों में क्या हो सकता है। साथ ही साथ इस वीडियो में चर्चा करेंगे मेरे जो 3 लाख का पोर्टफोलियो चैलेंज मैंने लिया है कि 3 लाख को 10 लाख तक लेके जाना है, उसका क्या सिचुएशन है, कब से ट्रेड बना है, क्या नहीं है, सारा कुछ चर्चा करेंगे इस वीडियो में। वीडियो को थोड़ा सा हम लोग क्या रखेंगे, सिंपल रखेंगे, एकदम किसी भी तरह का कोई टेक्निकल कोई ऐसा कोई टर्म यूज़ नहीं करेंगे जिससे समझने में कोई दिक्कत हो। तो सबसे पहला सवाल है, मार्केट में गिरावट है लास्ट कुछ दिनों से, जैसे कि हमें देखने को भी मिल रहा है चार्ट में कि ये गिरावट कुछ दिनों से मार्केट में देखने को मिल रहा है। अब देखिए, गिरावट के पीछे बहुत सारे लोगों का डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियन है। कुछ लोग कह रहे हैं कि ईरान इराक का वॉर चल रहा है तो मार्केट गिरेगा, कुछ लोग कह रहे हैं कि इलेक्शंस है तो मार्केट गिरेगा। लेकिन इन सभी के बीच और एक न्यूज़ है मार्केट में, और जिस न्यूज़ की वजह से लास्ट टाइम मार्केट में करेक्शंस देखने को मिला था, और ये न्यूज़ अगर एक्चुअल में इनको लाया जाता है तो मार्केट में एक डाउन ट्रेंड इनिशिएट हो सकता है, नो डाउट। ठीक है, अब सबसे पहले न्यूज़ को चेक कर लेते हैं, एकदम सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे, कॉम्प्लिकेटेड नहीं रखेंगे चीज़ों को। ठीक है, न्यूज़ है इंडिया और मॉरिशस का DTAA amendment. ये क्या है बेसिकली, इसका फुल फॉर्म है डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, जो हुआ था इंडिया और मॉरिशस के बीच 1983 में। इससे क्या होता है, इससे बेसिकली होता यह है कि जो दो देश है इनमें जो बिजनेसेस होते हैं, जो ट्रेड होते हैं, इनके लिए कोई डबल टैक्स नहीं देना पड़ रहा। इतने सालों से ये चलता आ रहा है और मॉरिशस जो है छोटा सा एक आइलैंड है। अभी इसमें क्या हो रहा था, इसको बनाया गया था ताकि दो देश के जो ऑडियंस है, जो मेंबर्स है, वो बिजनेस कर पाए, उनको बिजनेस करने में आसान हो चीज़ें, उनको डबल टैक्स देना ना पड़े। लेकिन इसका एडवांटेज कहीं ना कहीं हमारे देश के लोग भी ले रहे हैं, कुछ फॉरेन के लोग भी ले रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं, वो अपना ही पैसा, इंडिया का ही पैसा, वो वापस क्या क्या करते हैं, वो बाहर भेजते हैं, बाहर से उन पैसे को वो मॉरिशस भेजते हैं और बाहर से वो इन्वेस्ट करते हैं इंडियन stock market में। अब जो भी बिजनेस वगैरह होते हैं, जो भी इन्वेस्ट वगैरह होते हैं, इसका कोई टैक्स नहीं देना पड़ रहा है, यहाँ पर उनको डबल टैक्स नहीं देना पड़ रहा। इससे क्या हो रहा है, इंडिया का ही पैसा इंडिया में ही इन्वेस्ट हो रहा है, लेकिन वो कहीं ना कहीं मॉरिशस के थ्रू आ रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट जगह से घूम के। तो इंडियन गवर्नमेंट को इसका कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा। अब रिसेंटली गवर्नमेंट ने ये कहा कि देखो भाई, ये जो प्रोसेस है हम लोग इसको बंद करने जा रहे हैं। जो न्यू हमारा बजट आने वाला है, जो जून जुलाई में आने वाला है, उसमें हो सकता है कि ये जो रूल्स है वो लाया जाए जिसमें टैक्स देना पड़ेगा। अगर ऐसा होता है तो मार्केट में करेक्शन देखने को मिल सकता है। अब मैं आपको बताऊं ये फिगर कैसा है, ये कितना बड़ा फिगर है, ये जो न्यूज़ है इसका क्या इंपैक्ट हो रहा है और इसका फिगर क्या है।
इंडिया में अभी अगर मैं हिसाब कर लूँ, जो भी पोर्टफोलियो फॉरेन पोर्टफोलियो है, जो भी इसका इन्वेस्टमेंट है, उस इन्वेस्टमेंट का ऑलमोस्ट 6% जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ से ही आ रहा है, वो मॉरिशस से आ रहा है। जस्ट इमेजिन 6% टोटल इन्वेस्टमेंट का, टोटल इन्वेस्टमेंट करीबन 70 लाख करोड़ के आसपास है। उस 70 लाख करोड़ के इन्वेस्टमेंट का 6% सिर्फ और सिर्फ मॉरिशस से आ रहा है। आप सोच के देख लीजिए। तो कहीं ना कहीं इंडिया का ही पैसा है जो घूम फिर के वापस से इंडिया में आ रहा है, लेकिन इसका कोई टैक्स नहीं देना पड़ रहा है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि ये प्रोसेस जो है हम लोग क्या करेंगे, बंद कर देंगे। इससे क्या होगा कि हमें टैक्स मिलेगा। अगर आपको बिजनेस करना है तो आप बिजनेस करिए, लेकिन हमें टैक्स दीजिए। अभी अगर आपको मॉरिशस से इंडिया में इन्वेस्ट करना है तो सबसे पहले आपको रीज़न देना होगा, ये जो इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं आप इसलिए नहीं कर रहे कि आपको टैक्स बचाना है, आप जेन्युइनली करना चाहते हैं बिजनेस, ठीक है। तो इस पर्पज़ से इसको चेंज किया गया। अभी तक इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, इसको प्रोबेबली बजट में लाया जाएगा, वहाँ पर डिस्कशन वगैरह हो सकते हैं। लास्ट टाइम जब मार्केट गिरा था इसी न्यूज़ की वजह से गिरा था और अच्छा खासा करेक्शंस उस समय पे भी देखने को मिला है, ठीक है। तो अभी रिसेंटली क्या हो, ये न्यूज़ आने के बाद, ये न्यूज़ आया था I think 7 अप्रैल को, लेकिन लोगों को पता नहीं चला कि एक्चुअल में न्यूज़ क्या है, और इसका इम्पैक्ट फ्राइडे को देखने को मिला था, लास्ट फ्राइडे को। लास्ट फ्राइडे को क्या होता है, करीबन $1 बिलियन मार्केट से निकाले गए हैं, $1 बिलियन मार्केट से निकाले गए हैं, जो फॉरेन पोर्टफोलियो है वहाँ से निकाले गए हैं। तो इसका इम्पैक्ट अभी मार्केट में देखने को मिल सकता है अगर ऐसा कुछ होता है, अगर बजट में ये चीज़ लाया जाता है तो इसका इम्पैक्ट में प्रोबेबली हो सकता है। ये पहला चीज़। तो हमें सबसे पहले कॉशियस रहना है। अब देखिए ऐसे मार्केट में इतने सारे न्यूज़ है, अब इन न्यूज़ के बीच ट्रेड करना बहुत ही मुश्किल हो जा रहा है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर है तो मैं सबसे पहले तो आपको कहूँगा कि ऐसे मार्केट में ट्रेड ना करें, अपना कैपिटल ना गवाइए, क्योंकि मार्केट ऐसे यहाँ पर आपको कुछ नहीं मिलेगा। अभी के रिसेंट मार्केट में मैं कह रहा हूँ कि अपना कैपिटल प्रोटेक्ट करो, जो भी कैपिटल उसको प्रोटेक्ट करके रखो, प्रॉफिट में फोकस ही मत करो। अगर आप रिसेंटली देखेंगे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं खुद भी ज़्यादा कुछ ट्रेड नहीं कर रहा। जैसे कि मैंने कहा कि मेरे एक एक पोजीशन 10 लाख से लेके 20-30 लाख का बनता है, उसी जगह पे अगर आप मेरे रिसेंट के पोजीशन देखेंगे वो 5 to 6 lakh का पोजीशन बनता है, ठीक है। मैं एग्रेसिव ट्रेड नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि मुझे पता है ऐसे मार्केट में कहीं ना कहीं आपके इमोशंस आपको डुबा सकते हैं, आपको बर्बाद कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको ये कह रहा हूँ, खास करके जो ऑप्शंस ट्रेडर है आप कॉशियस रहे, कुछ भी हो सकता है इस मार्केट में। अगर आज के दिन का अगर आप देखेंगे तो जैसे कि मैंने कहा कि एग्जैक्टली यहाँ पर टॉप पे मैंने सेल कर एक पीई बाय करके रखा था, जो मैंने telegram channel पे भी आप लोग को अपडेट किया था। इस जोन के आसपास एक पीई मैंने बाय करके रखा था और अचानक से गिरावट देखने को मिला और जो पैसा है वो डबल हो गया यहाँ पर, अनप्रिडिक्टेबल, ठीक है। तो ये किसी भी तरह का कोई भी टेक्निकल चीज़ यहाँ पर काम नहीं कर रहा। आप ये मत सोचिएगा ये मुझे रिटर्न जो मिला ये किसी टेक्निकल सिचुएशन के हिसाब से मिला है। मैंने सिंपली जो मेरा रेजिस्टेंस था उसके हिसाब से एक पीई बाई किया हुआ था, सिंपल, ठीक है। 200 क्वांटिटी मैंने बाई करके रखा हुआ था और जो बाइंग प्राइस था 44 रुपीज़ का बाइंग प्राइस था, वो चला गया था 396 के आसपास। जस्ट इमेजिन क्या रिटर्न मुझे यहाँ पर मिला। जैसे कि मैंने कहा मैं ड्राइव कर रहा था, अचानक से जब मैंने देखा अच्छा खासा प्रॉफिट। अब आप इमेजिन कर लीजिए कितना प्रॉफिट चल रहा था, मैं पर्सनल कोई फिगर नहीं बता रहा यहाँ पर। तो ये वो सिचुएशन है। अगर मुझे पता होता ऐसे गिरावट आएगा, मान के चलिए प्रिडिक्टेबल अगर होता कि ऐसे गिरावट आएगा, ऑब्वियसली मैं यहाँ पर सिर्फ 200 क्वांटिटी यूज़ नहीं करता, मैं इससे ज़्यादा क्वांटिटी यूज़ करता, ठीक है। तो मार्केट में ऐसे सिचुएशन आएंगे। अब इसको देख के मुझे ये नहीं करने कि अगले टाइम में जब पोजीशन बनाऊंगा एग्रेसिव बना लूँगा, बिल्कुल भी नहीं। अपनी पोजीशन को कंट्रोल में रखें, डिसिप्लिन को फॉलो करें। मार्केट किसी दिन आपके फेवर पे काम करेगा, किसी दिन आपके फेवर पर काम नहीं भी कर सकते हैं। आपको सिर्फ इतना ध्यान में रखना है, अगर मार्केट मेरे किसी भी जोन में आ रहा है, मान के चलिए यहाँ पर जो मैंने डिसीजंस लिया था, क्यों लिया था? क्योंकि मैं पहले से प्रिपेयर था। अगर यहाँ पर आता है तो मैं डिसीजन लूँगा। मार्केट कल कहाँ पर जाएगा किसी को नहीं पता। मैं बस इतना कर सकता हूँ, अगर कल के दिन मार्केट यहाँ पर ओपन होता है, इस जोन के आसपास रुकता है, तो मैं अपना जो भी प्लान मैंने इस जोन के आसपास किया हुआ है उसको अप्लाई करूँगा। इस हिसाब से काम करें, ठीक है। एक दिन पहले से प्रेडिक्ट मत करिए कि कल क्या होगा। आप इतना प्रेडिक्ट करके रखिए कि ये जोन है, ये जोन है, यहाँ पर मैं डिसीजंस लूँगा, यहाँ पर या फिर यहाँ पर मैं डिसीजंस लूँगा। अब कल मार्केट कहाँ पर ओपन होता है, ओपन होने के बाद इस जगह पर कैसे जाता है, उसके बाद क्या सिचुएशन बनता है, वो कल देखेंगे, ठीक है। ये पहला। दूसरा चीज़ क्या है, ऐसे मार्केट में अगर आप काम करें क्वांटिटी साइजिंग कम कर लीजिए, अदरवाइज आप सस्टेन ही नहीं कर पाएंगे। एक ट्रेड आपके अगेंस्ट पे गया, आपका पूरा पोर्टफोलियो खाली हो जाएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो पोर्टफोलियो मैंने बनाया हुआ, जैसे कि मैंने कहा आप लोगों को कि एक पोर्टफोलियो मैंने बनाया हुआ है और 3 लाख का ये पोर्टफोलियो है। सबसे पहले कुछ क्वेरीज को हम सॉल्व कर लेते हैं। पहला है कि सर 3 लाख का पोर्टफोलियो कितने समय पे, ये जो 3 लाख का पोर्टफोलियो आपने कहा है कितने समय पे 10 लाख में जाएगा, आपका टारगेट है 50 लाख तक इसको लेके जाना, तो कितने समय लग जाएगा। देखिए मैं सबसे पहले ऑप्शन ट्रेडर तो नहीं हूँ और मैं इसको 2 दिन में 3 दिन में डबल कर दूंगा, 1 महीने में डबल कर दूंगा, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा पॉसिबल भी नहीं है। ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। आप रिटर्न को देख लीजिए कितने परसेंट का रिटर्न है, ठीक है। तो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, एक दिन में नहीं होगा। मेरा जो एक्सपेक्टेशंस है, मेरा एक्सपेक्टेशन है वीकली मैं 5% निकालूंगा अपने सेटअप के थ्रू। इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए मैं कितना तक जा सकता हूँ। अब हो सकता है कि किसी वीक पे मुझे 3% मिला, किसी वीक पे मुझे 2% मिला, हो सकता है किसी वीक में मुझे 15% भी मिला। तो मुझे एवरेज सोच के जाना है कि मैं वीकली ये देखता हूँ कि मुझे 5% मिल जाए तो मैं अपने पोजीशन को स्क्वायर अप कर लूँगा। अभी मैं रिसेंट का अपडेट आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैं जिस प्लेटफॉर्म को यूज़ करता हूँ वो है SMC global, इसको मैं यूज़ करता हूँ। तो मैं सबसे पहले अपना पोर्टफोलियो वगैरह चेक करवा देता हूँ, ठीक है। पूरा कुछ ध्यान से देखिएगा, समझने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ये मेरा इक्विटी पोर्टफोलियो है, मैं यहाँ पर आपको चेक करवा देता हूँ, ठीक है। सॉरी, यहाँ पर है, यहाँ पर मैं आपको चेक करवा देता हूँ, तो आपका जो व्यू है वो पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
तो ये बेसिकली मेरे मिसेस के नाम पे है, तो यहाँ पर मैं आपको चेक करवा देता हूँ क्या पोर्टफोलियो है, क्या ट्रेड बना है, ठीक है। तो 3 लाख का कैपिटल है और जब मैंने ट्रेड इनिशिएट किया था, मैंने I think 2 या 3 ट्रेड इनिशिएट किए थे, तो यहाँ पर मेरा करीबन 6,000 के आसपास प्रॉफिट था, ठीक है। आज के दिन मार्केट में गिरावट देखने को मिला है। आज के दिन अगर आप देखेंगे, अभी मैं होल्ड कर रहा हूँ, करंट जो मैं होल्ड कर रहा हूँ, इसमें करीबन 4,000 का मेरा लॉस चल रहा है और इसमें अब तक मैंने 6,000 का प्रॉफिट बुक किया हुआ है, ठीक है। आज मॉर्निंग का मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ। आज मॉर्निंग पे ये 2,000 प्रॉफिट में था। ये पूरा का पूरा जो पोजीशन है जो मैंने एग्जिट नहीं किया है, ये 2,000 प्रॉफिट में था। और आज क्या हुआ कि अचानक से जब मार्केट गिरा, ये सडनली ये नीचे आ गया। तो यहाँ पर मुझे किसी भी तरह का कोई रिग्रेटमेंट नहीं है कि मैंने प्रॉफिट बुक नहीं किया या फिर ऐसा कुछ है, ठीक है, क्योंकि मेरा टारगेट है कि इस वीक मुझे कितना लेके जाना है। अभी भी मैं प्रॉफिटेबल हूँ, राइट। अगर आप देखेंगे अभी भी मैं प्रॉफिटेबल हूँ, तो मुझे पता है मेरा टारगेट क्या है। आज के दिन सबसे वर्स्ट गया, मान के चले इस मंथ का आज का जो दिन है वो वर्स्ट गया, फिर भी मैं प्रॉफिटेबल हूँ। दिन मेरे अगेंस्ट पे जा सकता है, इसका मतलब ये नहीं कि मेरा जो सेटअप है वो काम नहीं करेगा, मैं प्रॉफिट नहीं कमा पाऊंगा। अपने सेटअप पे बने रहो, उसको प्रैक्टिस करो, उसमें काम करते रहो। तो मैं वीकली 3 to 5% के बीच टारगेट लेके चल रहा हूँ। हालांकि मेरा टारगेट ऑलमोस्ट अचीव भी हो चुका है, पहले ही मेरा टारगेट अचीव हो चुका था, पहले 2-3 ट्रेड में टारगेट अचीव हो चुका था, लेकिन मैं वीडियो नहीं बना पाया। मैं आपको कारण बताता हूँ क्यों, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट है मैं नहीं कर पा रहा था। जब मैंने पैसा वगैरह ऐड किया तो पहले 2 दिन मुझे ट्रेड करने में थोड़ा बहुत दिक्कत हुआ। दिक्कत इसलिए हुआ क्योंकि मैं बिजी था, तो मैं ट्रेड नहीं कर पा रहा था। और इतने छोटे कैपिटल से ट्रेड करना भी एक चैलेंजिंग बन जाता है, क्योंकि बड़े बड़े पोजीशंस हमारे बनते हैं, तो वहाँ पर छोटे कैपिटल से ट्रेड करना, ये बस आप लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ, तो वहाँ पर छोटे कैपिटल से ट्रेड करना थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल हो जा रहा था। इस वजह से मैं समझ नहीं पा रहा था कि किसको कैसे कहाँ पर मैनेज करूँ। इसी वजह से मैंने कहा कि मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं सबको एक बार एडजस्ट कर लेता हूँ, प्रोसेस मेरा क्लियर हो जाता है, उसके बाद मैं आपको अपडेट करता हूँ, ठीक है। तो पूरा इन्वेस्टमेंट भी मैंने नहीं किया था, पहला पोजीशन मेरा बना था तो वहाँ पर अच्छे अच्छे प्रॉफिट भी चल रहे थे, लेकिन मैंने कुछ पोजीशंस को एरअप कर दिए, क्योंकि मुझे सबसे पहले क्या करना था, अपने पोर्टफोलियो को ऐसे बनाना था ताकि मैं आप लोगों को समझा पाऊँ कि कैसे स्मॉल कैपिटल को धीरे धीरे करके ग्रो किया जाए, ठीक है। तो एग्रेसिव डिसीजन मैं नहीं लेना चाहता था, मैं चाहता था 3 लाख में अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकता था, लेकिन मैंने नहीं किया। मैंने अपने प्रोसेस को फॉलो किया ताकि आप कुछ सीख के जाए यहाँ से। तो अगर आप देखेंगे अभी मैं यहाँ पर प्रॉफिटेबल नहीं हूँ और ये इस वीक तक कहीं ना कहीं ये प्रॉफिटेबल हो जाएगी। ये जो पोजीशन है जो मैंने अभी तक होल्ड करके रखा हुआ है बास्केट का, तो ये भी ग्रीन में हो जाएगा प्रोबेबली कल परसों तक हो जाना चाहिए। आज जिस हिसाब से गिरावट हुई है उस हिसाब से ये मोमेंटम देखने को मिला है, तो ठीक है, इसको हम लोग क्या करेंगे कल देखेंगे कि क्या मोमेंटम मिलता है। हालांकि यहाँ पर एक दो पोजीशन मेरे ग्रीन में थे मॉर्निंग पे, ये भी 2000 के आसपास प्रॉफिट पे था, पर ठीक है मैं इसको कैरी करके लेके जा रहा हूँ। यहाँ पर मेरा कुछ ऐसा नहीं है कि ठीक है रिटर्न नहीं मिला, जो मिला। सबसे इंपॉर्टेंट है जैसे कि मैंने कहा कैपिटल सेव करना। आप लोगों को पता है जून जुलाई में मैं एग्रेसिव ट्रेड करता हूँ, इससे पहले कुछ खास ट्रेड नहीं करता, ठीक है। तो मार्केट के अकॉर्डिंग ही आपको बिहेव करना होगा, ऐसा नहीं है कि मार्केट के अगेंस्ट पे जाके आपको काम करना है कि अरे मुझे तो आता है, तो मुझे आता है तो मैं ट्रेड करूँगा, एग्रेसिव ट्रेड करूँगा, ऐसा नहीं। हमेशा मार्केट के साथ चलो, मार्केट के फ्लो में चलो, अच्छा होगा बुरा होगा जो होगा आप मैनेज करते हुए चलो, ठीक है। हो सकता है इस महीने मुझे कुछ खास रिटर्न ना मिले। लोग मंथली का 3% का एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आप सोच पा रहे हैं, लोग मंथली का 3% एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लोग मंथली का 5% एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और वहाँ पर हम वीक का 5% एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये हमारा वीक का टारगेट है, ठीक है। अगर आप देखेंगे सेफेस्ट वे पे वीक का टारगेट भी अचीव हो चुका है ऑलरेडी, ठीक है। अब क्योंकि इस महीने ही मैंने शुरू किया था तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, धीरे धीरे करके ये पूरा जो वीक है, ये पूरा जो महीना है, मैं थोड़ा थोड़ा करके अपने पोजीशन का एडजस्ट वगैरह करूँगा, कुछ चीज़ें पे मैं काम कर रहा हूँ। जब ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद से नेक्स्ट मंथ से हर महीने आप लोगों को अपडेट मिलता रहेगा कि पोर्टफोलियो का क्या सिचुएशन है, वो कैसे ग्रो कर रहा है। मैं वापस से रिपीट करूँ, ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, मैं डिसिप्लिन के साथ इसको ग्रो करूँगा। मैं कभी भी 3 लाख को ऐसे ट्रेड नहीं करूंगा कि मुझे जल्दी जल्दी से 10 लाख में कन्वर्ट करना है। मैं सेफेस्ट वे पे करूंगा ताकि आप लोगों को ये बिलीव हो जाए कैश में पैसा बनता है, इम्पॉसिबल नहीं है। सेफेस्ट वे पे पैसा बनाया जा सकता है, इम्पॉसिबल नहीं है। और एक चीज़ मैं आप लोग को अपडेट कर दूं कि बहुत ही जल्दी हम लोग एक सरप्राइज़ लेके आ रहे हैं आप लोगों के लिए। बहुत ही जल्दी हम लोग एक ऐसे प्लेटफॉर्म में जा रहे हैं जो लीडिंग प्लेटफॉर्म है इस इंडस्ट्री का, यानी कि स्टॉक मार्केट का आप कह लीजिए। उस प्लेटफॉर्म में बहुत ही जल्दी हम लोग जा रहे हैं, तो बहुत ही जल्दी एक सरप्राइज़ भी आ रहा है आप लोगों के लिए। तो जितने मेंबर वेल विशर्स है इस चैनल के, सबसे पहले तो आप लोगों का प्यार दीजिएगा, ठीक है। बहुत ही जल्दी मिलेंगे इस ऐसे प्लेटफॉर्म से जो इस स्पेसिफिक इंडस्ट्री का लीडिंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट है एवरीवन, I hope कि आप लोगों को कुछ सीखने को मिलेगा इस जर्नी से, और ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके किसी ना किसी काम आया होगा। इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोशिश करता हूँ इस चैनल पर मैक्सिमम आपको लर्निंग प्रोवाइड कर पाऊँ, ठीक है। और ड्यूरिंग मार्केट our अगर आपको अपडेट वगैरह चाहिए तो telegram channel पर जुड़ जाइए। Thank you so much everyone.